KPIT technologies ने आज के दिन में अपने क्वार्टर थ्री के नंबर्स पेश कर दिए हैं। स्टॉक में मोमेंटम जैसे ही पकड़ा, एक्सपेक्टेड था कि नंबर्स काफी पॉजिटिव जो है KPIT technologies आज के दिन में पेश करेगी और वही चीज हुई कि KPIT technologies ने अपने क्वार्टर थ्री के नंबर्स जो हैं आज के दिन में काफी पॉजिटिव पेश कर दिए हैं। सारी की सारी वैल्यूज देखें तो आप यहाँ पे मिलियंस में देख सकते हैं। ये है आपके quarter three, quarter two, last year quarter three के नंबर। सबसे पहले टोटल इनकम की बात करें तो बारह हजार सात सौ सत्तावन मिलियन की टोटल इनकम है, जो कि लास्ट क्वार्टर में बारह हजार छियासी मिलियन थी और लास्ट ईयर नौ हजार तीन सौ इक्यासी मिलियन के आसपास की थी। टोटल खर्चे की अगर बात करें तो दस हजार छह सौ इकतालीस मिलियन का टोटल खर्चा आपकी बार है, जो कि लास्ट क्वार्टर में दस हजार दो सौ आठ मिलियन था और लास्ट ईयर सात हजार नौ सौ अट्ठासी मिलियन के आसपास का था। प्रॉफिट फॉर द पीरियड अगर बात करें तो पंद्रह सौ सड़सठ मिलियन, लास्ट क्वार्टर में चौदह सौ चौदह मिलियन था और लास्ट ईयर एक हजार चालीस मिलियन था। तो नंबर्स काफी पॉजिटिव हैं। क्वार्टर ऑन क्वार्टर पे देखें या फिर आप ईयर ऑन ईयर बेसिस पे देखें तो काफी पॉजिटिव नंबर्स जो हैं KPIT technologies ने पेश किए हैं और उसका रिजल्ट जो है आज के दिन में मार्केट टाइम में ही देखने को मिल चुका है हमें। बेसिक एंड डायल्यूटेड अगर देखें तो 5.73 के आसपास जो है और 5.69 के आसपास जो है ईपीएस अर्निंग पर शेयर जो है कि ईयरली बेसिस पे भी एंड क्वार्टरली बेसिस पे पॉजिटिव के साथ में इंक्रीज होता नजर आया। तो नंबर्स KPIT के काफी पॉजिटिव आए हैं और इसका इंपैक्ट जो है स्टॉक के प्राइस पे देखने को मिलेगा। हो सकता है कि स्टॉक दोबारा से सोलह सौ साढ़े सोलह सौ रुपए की रेंज में जाता नजर आ सकता है।